चलिए आपको दिखाते हैं इन खबर हरियाणा के एडिटर विनोद लामा ने बातचीत की Mohanlal Badoli से, क्या कुछ कहा उन्होंने।
हरियाणा बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष Mohanlal Badoli साहब हमारे साथ हैं। सर, सवाल तो आपकी टिकट आई और आपसे छोटी सूची आई Congress की, आपने सड़सठ दे दिए और वो सिर्फ बत्तीस दे पाए।
मैंने पहले ही कहा था कि Congress से 40 से ज़्यादा बड़ी सूची नहीं दे सकती और भारतीय जनता पार्टी का हमारा राष्ट्रीय नेतृत्व जिस प्रकार से सड़सठ विधानसभा सीटों का बंटवारा किया और किस प्रकार से एक मजबूत प्रत्याशी, सभी जीतने वाले प्रत्याशी भारतीय जनता पार्टी ने दिए हैं और हरियाणा प्रदेश में तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की स्पष्ट बहुमत की सरकार बनेगी।
लेकिन अध्यक्ष जी, एक समस्या तो आपकी पार्टी में बनी हुई है, कविता जैन रो रही हैं, सावित्री जिंदल जिनके बेटे चुनाव लड़े वो भी साफ तौर पे कह रही हैं कि भाई हिसार की जनता की तो मांग यही है कि हम लगातार अब इंतजार नहीं कर सकते और हिसार की जनता चाह रही है। कविता जैन के आंसू हैं, कंबोज साहब को मनाने सीएम साहब पहुंच गए, तो बागियों की लिस्ट तो आपके यहाँ भी काफी होती जा रही है। अध्यक्ष जी, गलत सवाल तो नहीं है मेरा?
आपका सवाल, जब कोई टिकटों का बंटवारा होता है तो बहुत सारे ऐसे हमारे कार्यकर्ता हैं जो चुनाव लड़ना चाहते थे और टिकट नहीं हो पाया। आज भारतीय जनता पार्टी के प्रत्येक कार्यकर्ता पूरी मजबूती के साथ भारतीय जनता पार्टी के साथ है और जो निर्णय हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व ने लिया है सब उन्हीं के साथ हैं। किसी प्रकार की कोई बगावत नहीं है। जो बयानबाजी आपको देखने को मिली थी, आज सब भारतीय जनता पार्टी के काम में लगे।
इन चर्चाओं में कितना दम है कि भाजपा कुछ टिकटों पर बदलाव कर सकती है बगावत को देखते हुए?
जीरो परसेंट भी इस प्रकार की बात नहीं है और ये दुष्प्रचार है और विरोधी इस प्रचार को हवा देते हैं। कहीं भी कोई भी हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व का फैसला वो अंतिम फैसला
अध्यक्ष जी, सड़सठ दे दिए, बाकी कब तक लाओगे?
है। दो दिन का समय और है और दो दिन में हो जाएगा।
कौन कौन आ रहा है हरियाणा में प्रचार करने? मोदी साहब के, अमित शाह साहब के दौरे लग गए हैं, कौन कौन है सर स्टार प्रचारक? और सबसे बड़ा त्याग की बात तो ये है कि प्रदेश अध्यक्ष जी ने टिकट की अनाउंसमेंट से पहले ही कहा था, और जो जानकारी सर मुझे मिली, थोड़े बहुत छोटे मोटे सूत्र मेरे भी है, पता सर क्या कही थी मेरे को उन्होंने बताई थी कि अध्यक्ष जी ने तो खुद कह दिया कि भाई मैं अध्यक्ष हूं, मैंने पूरा चुनाव लड़वाना है, आपने मीटिंग में पहले ही मना कर दिया।
सभी नब्बे विधानसभाओं पर काम करूंगा और मेरी जिम्मेवारी भी है। अभी मेरे को लोकसभा चुनाव पार्टी ने लड़वाया था और सारे चुनाव एक ही आदमी लड़ता रही, हमारी पार्टी में परंपरा नहीं है। हमारे जो और भी लोकसभा चुनाव लड़ा था उनको भी पार्टी ने लड़वाया है और मैंने खुद निर्णय ले लिया था कि मैं सभी नब्बे विधानसभाओं पर जाके पार्टी को तीसरी बार हरियाणा में सरकार बने, यही हमारी बड़ी उपलब्धि होगी।
सर एक मेरा आखिरी सवाल है, बत्तीस की लिस्ट जो है Congress की, उसको क्या देखेंगे, क्या कमेंट करेंगे? और सुरेंद्र पवार साहब इनके जो विधायक है वो तो निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं अभी उसमें भी नहीं है, क्या कहते हैं कि जेल में भी है, इस तरह की सूची भी
ये ये आपने जो चर्चा की है Congress की सूची में अनेक नेता ऐसे हैं जो जेल में हैं, कुछ जेल में जाने की तैयारी में हैं, कुछ लुका छुपी का खेल खेल रहे हैं और अब जारी की है। ये Congress पार्टी इस प्रकार का एक जो उम्मीदवार उन्होंने लेके आए हैं वो सारे दागदार हैं और इस लिस्ट से ही जो बारह विधायक अभी लोकसभा चुनाव हारे थे उन सबको भी उन्होंने टिकट दिया है। तो भारतीय जनता पार्टी की बड़ी जीत इस विधानसभा चुनाव में होगी।
खिलाड़ी विनेश फोगाट के तौर पर Congress के पास आ गई है। मासूम शर्मा मेरे सामने बैठे हुए हैं, ये भी जुलाना से एक सिंगर, क्या भाजपा भी कोई तड़का लगाएगी? खिलाड़ी का तड़का तो लगा दिया कि चुनाव में तो सब तरह के लोग आते हैं ना जी।
हमारा मैम से खिलाड़ी है, अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी है, कबड्डी का खिलाड़ी है दीपक हुड्डा, और पहले भी हमने खिलाड़ियों को चुनाव मैदान में उतारा है। Congress ने भी शुरुआत की है और विनेश फोगाट को और बजरंग पूनिया को बधाई देता हूँ।
सर एक आखिरी सवाल, आपकी तरफ से भी कुछ ऐसे और नाम होंगे क्या? मासूम शर्मा जुलाना से टिकट मांग रहे हैं जो मुझे पता चला है।
ये कौन कहाँ से टिकट मांग रहा है ये सब हमारा अंदरूनी मामला है और ये मीडिया में बताया भी नहीं जाता। और जो भी हमारा नेता जहाँ से भी टिकट की मांग की है हमने सब पे विचार किया है और सबके नाम सूची में है।
तो आज मीटिंग है कोई सर दिल्ली में?
आज कोई मीटिंग नहीं है, जब मीटिंग होगी हम बताएंगे।
सर एक आखिरी सवाल, कैमरे के सामने देख के प्रदेश अध्यक्ष जी सूचियां आनी शुरू हो गई है, सीधा संवाद सीधा जनता के सामने आप बताइए। प्रदेश अध्यक्ष ने सूची देख ली और जनता देखेगी आपको आईटीवी नेटवर्क के तमाम प्लेटफॉर्म पर। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष अब क्या दावा करते हैं, हरियाणा में कितनी सीट आ सकती हैं, आपका खुद का आकलन और जनता से सीधा कुछ कहना चाहें आप।
ये विधानसभा 2024 का चुनाव और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं की तैयारी और हरियाणा प्रदेश की जनता का उत्साह और जोश। आज नायब सैनी जी का जो छप्पन दिन का वर्किंग समय, वैसे तो काफ़ी समय आचार संहिता में बीता, लेकिन वर्किंग टाइम जो है वो छप्पन दिन का मिला और उसमें जो हरियाणा प्रदेश की जनता के भलाई के काम किए हैं, आज उत्साह से के साथ हरियाणा प्रदेश की जनता इंतजार में है। पाँच अक्टूबर का समय होगा और कमल के फूल पर बटन दबाकर भारतीय जनता पार्टी की स्पष्ट बहुमत की सरकार हरियाणा प्रदेश की जनता बनाने का काम करेगी।
Congress कह रही सत्तर आएंगी हमारी,
Congress कुछ भी कहे, Congress ने जो सपना लिया उनका अधूरा रहेगा।
आपकी कितनी आएंगी?
हमारी स्पष्ट बहुमत की सरकार हरियाणा प्रदेश में बनेगी।
शुक्रिया सर हमसे बातचीत करने के लिए। तो प्रदेश अध्यक्ष साहब, हर वो मुद्दा, हर वो सवाल जो आप पूछना चाहते हैं, विपक्ष सवाल पूछ रहा है, उस पर बेबाक अंदाज में कह रहे हैं कि बागी वाला या जो भी नाराजगी है वो दूर हो जाएगा और आज के बाद आपको कोई बयान नजर नहीं आएगा। Mohanlal Badoli साहब, मोहनलाल कौशिक साहब पूरे कॉन्फिडेंट के साथ दिल्ली पहुंचे हैं। जो बताना था कैमरे पे उन्होंने बताया भी, और जो छुपाना था प्रदेश अध्यक्ष होने के नाते वो छुपाया भी। शुक्रिया सर हमसे बातचीत करने के लिए। कैमरामैन अनीश के साथ विनोद लांबा, आईटीवी नेटवर्क, दिल्ली।